ये रेसिपी देखने के बाद आप कभी भी बची हुई रोटी को ज़ाया नहीं करेंगे, बल्कि उसे बनाएंगे एक मज़ेदार सी रेसिपी जो कि आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ। रेसिपी को आपने पूरा देखना है, कोई भी स्टेप मिस नहीं करना। तो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम गाइस, I hope आप सब खैरियत से होंगे। तो जैसा कि मैंने आज आपको बताया कि आज हम बनाने वाले हैं बची हुई रोटी के साथ इतनी मज़ेदार सी, इतनी चटपटी सी रेसिपी कि बच्चे और बड़े सभी मांग मांग के खाने वाले हैं। तो चलिए आइए बनाना स्टार्ट करते हैं, कोई भी स्टेप मिस ना कीजिए। लाल सब्सक्राइब बटन को क्लिक कीजिए, साथ दी गई बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि मेरी मज़ेदार रेसिपी का नोटिफिकेशन आप भी पा सकें। शेयर एंड थम्स अप दीजिए। इस मज़ेदार सी tasty सी रेसिपी को बनाने के लिए सबसे पहले यहाँ पर हमें बची हुई रोटी चाहिए। यह हमारे पास रात की बची हुई रोटी है, अगर आप दोपहर की है तो वो भी ले सकते हैं। तो यहाँ पर जो बची हुई रोटी है ये हमने ले ली है। सबसे पहले जो है इसे साइड पर करते हैं और यहाँ पर हम एक रोटी लेंगे। इसके साथ हमने एक गिलास लिया है जो कि स्टील का है और इसकी मदद से जो है वो हम गोल गोल से कट कर लेंगे। शेप गोल रखेंगे। आप किसी भी ग्लास से, किसी भी कटर की मदद से भी कटिंग कर सकते हैं, लेकिन कटर नहीं तो गिलास ले लीजिए। तो इस तरह से जो है वो हम गोल शेप में जो है वो इन चपाती को कट कर लेंगे। बहुत ही tasty सी, बहुत ही मज़ेदार सी, चटपटी सी रेसिपी है, कोई भी स्टेप मिस ना कीजिए। और जब मैंने इससे पहले बची हुई रोटी के कबाब बनाए थे ना, तो यकीन माने आप सबने इतने पसंद किए थे कि मैं सोच भी नहीं सकती थी कि आप मेरी रेसिपी को इतना ज़्यादा पसंद करने वाले हैं। तो इसीलिए आज मैंने सोचा कि बची हुई रोटी के साथ एक मज़ेदार सी न्यू रेसिपी बनाई जाए। तो यहाँ पर सभी रोटियों को हमने कट कर लिया है। तो चलते हैं नेक्स्ट स्टेप की तरफ। एक तरफ जो है वो हमने ऑयल को प्री हीट करने के लिए रख दिया है, तो इसे हल्की आंच पर रख देंगे गर्म करने के लिए। इस तरफ हमने ले लिया है जी छन्नी, जो कि हम चाय छानने के लिए लेते हैं। तो यहाँ पर आपने छन्नी लेनी है और जो हमने गोल गोल सी शेप चपाती को कट किया था इसको आपने सेंटर में रख के अच्छे से सेट कर लेना है कुछ इस तरह से। अगर आपके पास बड़ी छन्नी है तो बहुत अच्छी बात है, क्योंकि मेरे पास बड़ी छन्नी नहीं थी इसीलिए मैंने छोटी छन्नी ली है। जब बड़ी छन्नी होगी तो ये जो हमारी कटोरियां हैं ये भी बड़ी शेप की बनेंगी। इसे सेट करने के बाद हमने इस तरह से ऑयल में रख दिया है। ऑयल में रखने के बाद इसके ऊपर जो है वो हम ऑयल ऐड करेंगे गरम गरम। अच्छे से गरम करना है ऑयल, तभी मज़ेदार सी कचौरियाँ शेप बनेगी। इसी तरह से जो है वो हम ऑयल ऐड करते जाएंगे गर्मा गर्म। जब कटोरी खुद जो है वो छन्नी की मदद थोड़ी ऊपर निकल आएगी तो उस स्टेज पर हम इसे निकाल लेंगे, क्योंकि ये अच्छे से सेट हो जाएगी। तो अब आप देख सकते हैं बिल्कुल ज़बरदस्त सी जो है वो कटोरी शेप बन चुकी है। अब इसी तरह से गोल्डन कलर आने तक हम इसे ऑयल में फ्राई करेंगे। माशाल्लाह से बहुत ही tasty सी रेसिपी है, बहुत ही चटपटी सी, क्रिस्पी सी। अगर आप भी खाना चाहते हैं कटोरी चाट तो इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करिए, वो भी बची हुई रोटी के साथ। तो यहाँ पर ये गोल्डन कलर आ जाएगा तो हम इसे निकाल लेंगे और इसके अंदर जो ऑयल होगा उसे भी हम निकालेंगे। तो अब इसे प्लेट में रखेंगे। तो कुछ इसी तरह से हमने दूसरी भी कटोरी शेप बना ली थी। तो इसके साथ हम एक और भी बनाना बता देते हैं। बहुत इजी तरीका है, बहुत चटपट में ये मज़ेदार सी कटोरी चाट बनकर तैयार होती है।
तो जैसा कि आपको पता है रिज़्क को ज़ाया करना सख्त गुनाह होता है, तो आप कोशिश यही करें अगर चावल बच जाए या कुछ भी बच जाए तो कुछ या ना कुछ नया ज़रूर बनाएं और ज़ाया ना करें। इससे अल्लाह जो है वो हमसे नाराज़ होता है और रिज़्क को ज़ाया करना सख्त गुनाह भी है। तो यहाँ पर हमारी ये भी कटोरी बनकर फ्राई हो चुकी थी, तो इसे भी हम प्लेट में निकाल लेंगे। इसे आप एक मज़ेदार सी डिश भी बना लेते हैं, सेकेंडली ज़ाया भी नहीं होती चीज़। इस तरफ हमने एक बाउल लिया है, उसके साथ हमने एक मीडियम साइज़ का लिया था प्याज, इसे बिल्कुल फाइन चॉप कट कर लिया है। इसके साथ हमने लिया है जिसमें शिमला मिर्च, जो कि हमारे पास फोर टेबल स्पून है, इसे भी चॉप सा कट किया हुआ है। इसके साथ हमने लिया था एक अदद आलू और इसे बॉईल कर लिया है नमक ऐड करके। इसके बाद क्यूब्स कर लिए हैं छोटे छोटे शेप में। चने ले लिए हैं जो कि हमारे पास बॉयल चने हैं काले वाले, तो अगर आप चाहें तो सफ़ेद चने भी ले सकते हैं। इन्हें बॉईल कर लिया था हमने। हाफ टेबल स्पून इसमें चाट मसाला शामिल कर देंगे और अब जो है वो हम इस चाट को अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। आपके पास जो भी चीज़ें अवेलेबल हैं, जो भी चीज़ें हैं वो ले सकते हैं। जो मेरे घर में अवेलेबल थी मैंने वही शामिल की। इसके साथ एक मीडियम साइज़ का टमाटर लिया था जिसके सीड्स हमने निकाल लिए हैं और इसे भी बिल्कुल चॉप सा कट कर लिया है। अब अच्छे से मिक्स करने के बाद थोड़ा सा हम हरा धनिया ऐड करेंगे मज़ेदार टेस्ट और खुशबू के लिए। दोबारा से मिक्स करेंगे। I hope कि मेरी रेसिपी आपको बहुत ज़्यादा पसंद आएगी। रेसिपी अच्छी लगी है तो चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब करना है आपने, बेल आइकन को प्रेस करना है ताकि इसी तरह से tasty मज़ेदार और Easy रेसिपीज़ आपके साथ भी शेयर होती रहें। तो यहाँ पर जो चाट की हमने कटोरियाँ बनाई थी इनमें हम फिलअप कर लेंगे इस मज़ेदार सी चटपटे से चाट को। अच्छी क्वांटिटी में ऐड करेंगे, बहुत अच्छे से फिलअप करेंगे इस तरह से। माशाल्लाह से बहुत tasty थी, बहुत मज़ेदार सी थी, इसीलिए मैंने सोचा कि कोई न्यू रेसिपी आपके साथ बची हुई रोटी की शेयर की जाए। इसके ऊपर हमने ऐड कर दिया है दही। अच्छा, यहाँ पर मैं बता दूं कि अगर आपके पास खट्टी मीठी चटनी है ना तो वो ज़रूर ऐड करें, क्योंकि मेरे पास नहीं थी तो मैं स्किप कर रही हूँ। अगर आपके पास है तो ज़रूर ऐड करें, बहुत tasty लगेगी। इसमें यह भी होता है कि कटोरी चाट में जब हम बनाते हैं तो कटोरी की सबसे पहले हमें डो तैयार करनी पड़ती है, फिर उसे शेप देनी पड़ती है। जब आप बची हुई रोटी के साथ बनाएंगे ना तो आपको आटा गूंदने की भी ज़रूरत नहीं बनेगी और चटपट में आप मज़ेदार सी बची हुई रोटी के साथ कटोरी चाट बना सकेंगे। इंशाल्लाह से रेसिपी आपको बहुत ज़्यादा पसंद आने वाली है, एक दफ़ा से ज़रूर ट्राई करें। इसके ऊपर से हम नीमको ऐड करेंगे कुछ इस तरह से, जो कि बहुत tasty लगेंगी। यकीन करें जब आप इसे बनाएंगे ना, बच्चों से लेके बड़े बहुत ही शौक से खाने वाले हैं और जो भी खाएगा कहेगा कि हर बार यही वाली चाट बनाएं, क्योंकि इतनी मज़ेदार, इतनी क्रिस्पी, यकीन करें मैंने कभी नहीं सोचा था कि इतनी मज़ेदार सी ये हमारी बची हुई रोटी के साथ चना चाट या कटोरी चाट आप कहें बनकर तैयार हुई थी।
तो फाइनली माशाल्लाह से एकदम tasty और बहुत ही मज़ेदार सी बची हुई रोटी के साथ हमारी ये कटोरी चाट तैयार हो चुकी है। बहुत tasty थी, बहुत मज़ेदार सी थी। इंशाल्लाह से जब आप ट्राई करेंगे आपको भी रेसिपी बहुत ज़्यादा पसंद आएगी। और सबसे अच्छी बात है कि सभी बहुत शौक से खाते हैं, कोई भी मना नहीं करता खाने के लिए, क्योंकि ये देखने से ही इतनी tasty होती है कि सबके मुंह में आ जाता है पानी। मेरी मेहनत और मेरी वीडियो आपको अच्छी लगी है तो वीडियो को ज़रूर थम्स अप दीजिए। इसी तरह से मैं आपके साथ मिलूंगी एक मज़ेदार और न्यू रेसिपी के साथ। अपना और अपने प्यारों का रखें बहुत ज़्यादा ख्याल। Thanks for watching for my video. अल्लाह हाफिज़।